हेलो एवरीबॉडी, आज हम एक ट्रिब्यूट देंगे father of research laboratories sir Shanti Swarup Bhatnagar ji को। हम में से शायद बहुत सारे लोग इनका कंट्रीब्यूशन नहीं जानते हैं, तो आज हम उनके बारे में डिटेल में जानेंगे। तो सर शांति स्वरूप भटनागर जी जो हैं, इनका जन्म हुआ था 21 फरवरी 1894 को भेड़ा पंजाब प्रोविंस, जो कि ब्रिटिश इंडिया में था, अब पाकिस्तान में है। और यह इनकी नेशनैलिटी इंडियन थी और ये अल्मा मैटर थे यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब और यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के। और इनकी डेथ हुई थी 1 जनवरी 1955 को बाय हार्ट अटैक और न्यू दिल्ली इंडिया में। हम इनको अगर अच्छे से देखें तो CSIR हम अच्छे तरीके से जानते हैं और CSIR जो है वो जाना जाता है सर शांति स्वरूप भटनागर जी के नाम से। ये पूरा समरी है जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे इन डिटेल। तो आइए हम वन बाय वन इनके पूरे कॉन्ट्रीब्यूशंस को देखेंगे। तो सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि CSIR जो कि Council of Scientific and Industrial Research है, उनके फर्स्ट डायरेक्टर जनरल कौन थे? वो सर शांति स्वरूप जी थे। और इन्हीं को फादर ऑफ रिसर्च लेबोरेटरीज भी बोला जाता है इंडिया में। तो ये CSIR का लोगो है, ये हम सभी को लोगो पहचानना है। फिर आते हैं हम UGC में। तो University Grants Commission New Delhi में है और उनके जो फर्स्ट चेयरमैन थे वो भी शांति स्वरूप भटनागर जी ही थे। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है वहाँ का जो कुल गीत है वो इन्होंने ही लिखा था। आप ये देख सकते हैं, ये कुल गीत हिंदी में है और इसको आप इंटरनेट में जाके देखेंगे तो पूरा गीत भी आपको मिल जाएगा। ये BHU का यूनिवर्सिटी सॉन्ग भी कहा जाता है और इसकी रचना जो है वो भी इन्होंने ही की थी। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, 1954 में इनको पद्म भूषण जो पुरस्कार है उससे नवाजा गया था। और ये जो पद्म भूषण पुरस्कार होता है ये थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है और ये रिपब्लिक ऑफ इंडिया का अवार्ड है जो कि दिया जाता है। और इसकी शुरुआत हुई थी 2 जनवरी 1954 से। और ये किस लिए दिया जाता है? It is given for distinguished service of high order और इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है और इसको आपकी जो उपलब्धि होती है उसके अनुसार ये दिया जाता है। तो 1954 में इनको पद्म भूषण अवार्ड मिला था। एक और हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज इनके बारे में जानते हैं कि करीब 12 नेशनल लेबोरेटरीज को इन्होंने एस्टैब्लिश किया था। इसमें से कुछ के नाम हमने यहाँ पर दिए हैं, like Central Food Processing Technological Institute Mysore, National Chemical Laboratory Pune, the National Physical Laboratory New Delhi, the National Metallurgical Laboratory Jamshedpur, then the Central Fuel Institute Dhanbad. ये कुछ प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूट्स या लेबोरेटरीज है जिसका एस्टैब्लिशमेंट इन्होंने किया था। आगे हम देखते हैं कि बहुत सारे यंग साइंटिस्ट थे उस समय के जिनकी इन्होंने मेंटरशिप की थी। और जैसे कि यहाँ पर अगर आप डिटेल्स में देखें तो he mentored a number of young scientists of the time who were working at the Indian Association for the Cultivation of Science in Kolkata. इसमें कुछ प्रोमिनेंट नेम्स यहाँ पर दिए हुए हैं, लाइक श्यामदास चटर्जी, फिर शांतिलाल बनर्जी जी और साथ साथ आशुतोष मुखर्जी जी। इन सब की मेंटरशिप इन्होंने ही की थी। अब हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट एकेडमिक और रिसर्च कॉन्ट्रीब्यूशंस की। तो जो ये थे सर, ये secretary of the Ministry of Education and educational adviser थे गवर्नमेंट के, और उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था in constitution and deliberation of the scientific man power committee report of 1948। और साथ ही साथ अगर आप देखें तो अगर हम इनकी पूरी जर्नी देखें तो यूनिवर्सिटी प्रोफेसर रहे 19 इयर्स के लिए फ्रॉम 1921 टिल 1940। पहले ये BHU में रहे, फिर पंजाब यूनिवर्सिटी में रहे और एक बहुत अच्छी रेपुटेशन थी इनकी एज अ टीचर। ये टीचर थे जो कि बहुत खुश रहते थे और लोगों को बहुत नॉलेज देते थे। इनका जो रिसर्च कंट्रीब्यूशन है वो स्पेसिफिक इनका एरिया था magnetochemistry and physical chemistry of emulsion, जिसका बहुत रिकॉग्निशन मिला। और इनके इंपॉर्टेंट प्रोफेशनल कॉन्ट्रीब्यूशंस की हम बात करें तो इन्होंने अप्लाइड केमिस्ट्री में बहुत सारा काम किया। He played instrumental role in establishment of National Research Development Corporation, जो NRDC होता है इंडिया का, उसको एस्टैब्लिश करने में इनका बहुत बड़ा हाथ था। और साथ ही साथ इन्होंने जो गैप होता है रिसर्च और डेवलपमेंट में उसको ब्रिज करने का काम किया था। He was responsible for initiation of the Industrial Research Association movement in country. साथ ही साथ इन्होंने कॉन्स्टिट्यूट किया था one man commission in 1951 to negotiate with oil companies for starting refineries, and this ultimately led to the establishment of many oil refineries in different parts of the country. तो इन्होंने लोगों को बहुत मदद की, लोगों को इंड्यूस किया, मोटिवेट किया, ऑर्गेनाइजेशंस को बहुत सारे डोनेशंस देने के लिए, ताकि साइंस और एजुकेशन में मदद मिल सके। इनकी डेथ हुई थी हार्ट अटैक की वजह से on 1 January 1955 at the age of 60। अब हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इनके ऑनर्स और रिकॉग्निशंस की। तो जो शांति स्वरूप भटनागर जी थे उनको इलेक्ट किया गया था one of the first fellows of Indian Academy of Sciences in 1934. Then he was appointed a foundation fellow of the National Institute of Sciences of India. Then for his contributions to pure and applied chemistry, he was appointed an officer of the Order of the British Empire in the year 1936.
New Year Honors List. Then the British government knighted him in 1941 New Year Honors List for his contributions to the advancement of science. इसके अलावा भी कुछ important Honors and recognitions हैं, जैसे कि इनको अपॉइंट किया गया था Fellow of the Institute of Physics in 1942 and Fellow of the Royal Institute of Chemistry that year. Then in 1943, the Society of Chemical Industry London elected him as honorary member and later as vice president. He was also elected as Fellow of Royal Society in 1943. He was awarded Padma Bhushan by the Government of India in 1954. और उनके नाम से ही एक इंडियन साइंस अवार्ड है जो कि दिया जाता है फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जिसको कि बोला जाता है शांति स्वरूप भटनागर प्राइज। इसको हम आगे देखेंगे। यह है Shanti Swarup Bhatnagar prize. In 1958, to honor his name and legacy, the Indian Council of Scientific and Industrial Research, जो कि CSIR होता है, इन्होंने स्टार्ट किया था ये एक प्राइज देना for science and technology for scientists who have made significant contribution in various branches of sciences. हम आगे अभी देखते हैं कि कौन कौन सी ब्रांचेस में ये दिया जाता है। तो इसमें बेसिक क्राइटेरिया ये है कि जो साइंटिस्ट जिनकी एज बिलो 45 इयर्स है उनको दिया जाता है। और ये कौन देता है? ये बेसिकली CSIR ये देते हैं और थ्रू प्राइम मिनिस्टर ये दिया जाता है। और कौन कौन से एरियाज में देते हैं? तो biology, chemistry, mathematics, physics, medicine, engineering and earth, atmosphere, ocean and planetary sciences, इन सभी में ये दिया जाता है। और इसमें कैश प्राइज भी 5 लाख दिया जाता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स, कुछ नेम है उन लोगों के जिनको कि 2021 में ये प्राइज मिला। तो ये मैं जस्ट एक आपको दिखाने के लिए कि कितने एरियाज में ये दिया जाता है, तो ये आप देख सकते हैं। और इसके बाद एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट है, 1994 में इनके नाम से एक पोस्टल स्टैम्प इशू किया गया था। और ये देखिए, ये प्रथम दिवस आवरण है जब उस समय के जो प्राइम मिनिस्टर थे, हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, इनके हाथों से ये दिया गया था और इन्होंने इसको स्टार्ट किया था। तो ये देखिए, ये एक पुरानी पिक्चर हमको इंटरनेट से मिली है, हम आपको दिखाने के लिए हमने इसमें डाली है। और ये आप स्टैम्प देख सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो ये बहुत प्रोमिनेंट पर्सनालिटी है जिनको father of research of lab बोला जाता है। ये एक पोएट एंड एक्टर भी थे, ये भी हमने इंटरनेट से ही ये पिक ली है। और ये उर्दू में इन्होंने एक एक्ट प्ले का भी लिखा था, कारामती। फिर कुलगीत इन्होंने लिखा था, ये हम सभी जानते हैं। फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थे CSIR के और ये केमिस्ट्री के प्रोफेसर रहे 19 इयर्स के लिए। इन्होंने इन्वेंट किया था the Bhatnagar Mathur magnetic interference balance with K.N. Mathur, used for measuring magnetic properties. So thank you so much. This was a small tribute by me to respected sir. Thank you so much.